गुड मॉर्निंग ट्वेल्थ क्लास आज हम आपके चैप्टर फ़र्स्ट के क्वेश्चन आंसर करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है? और जो ये क्वेश्चन है आपको पीडीएफ के फॉर्म में भी मिल जाएँगे। यहाँ से आप जस्ट क्वेश्चंस के आंसर को समझ लेना कि किस तरीके से आपको एक्सप्लेन करने हैं। फ़र्स्ट देखिए, आपको फिफ्थ क्वेश्चन में क्या बोला है? ये मोहनदास करमचंद गांधी और जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, दोनों की मतलब फोर्टी सेवन के बाद अलग अलग स्टेटमेंट थी। उन स्टेटमेंट को हमें रीड करना है और जो ये दोनों स्टेटमेंट हैं, ठीक है, इससे हमें देखना है कि राष्ट्र निर्माण का जो एजेंडा ध्वनित होता है उसे लिखिए। इन दोनों स्टेटमेंट से आपको राष्ट्र निर्माण के लिए क्या एजेंडा ध्वनित होता है उसके बारे में आपको लिखना है। आप कौन सा एजेंडा जाँच रहा है, जच रहा है और क्यों, ठीक है। मतलब आपको बेटर स्टेटमेंट जवाहरलाल नेहरू की लग रही है या फिर मोहनदास करमचंद गांधी की लग रही है, इन दोनों में से एक स्टेटमेंट के बारे में आपको एक्सप्लेन करना है जो भी आपके पॉइंट ऑफ व्यू से बेटर है, ठीक है। तो देखिए ये क्या कहता है, नीचे उन्नीस सौ सैंतालीस के अगस्त के कुछ बयान दिए गए हैं जो अपनी प्रकृति में अत्यंत भिन्न हैं। ये मोहनदास करमचंद गांधी की स्टेटमेंट पढ़ते हैं। आज आपने अपने सर पर कांटों का ताज पहना है, सत्ता का आसान आसन एक बुरी चीज़ है, इस आसन पर आपको बड़ा सचेत रहना होगा, आपको और ज़्यादा विनम्र और धैर्यवान बनना होगा, अब लगातार आपकी परीक्षा ली जाएगी, ठीक है। ये इन्होंने स्टेटमेंट दी है और ये जवाहरलाल नेहरू ने स्टेटमेंट दी है, भारत आज़ादी की ज़िंदगी के लिए जागेगा, हम पुराने से नई की ओर कदम बढ़ाएँगे, ठीक है, पुराने कदम से नए की ओर कदम बढ़ाएँगे। आज दुर्भाग्य के एक दौर का खात्मा हुआ है क्योंकि कॉलोनियल रूल से हम आज़ाद हो गए हैं और हिंदुस्तान अपने आप को फिर से पालेगा, मतलब हम स्वतंत्र हो जाएँगे, हमारी आइडेंटिफिकेशन होगी। आज हम जो जश्न मना रहे हैं वह एक कद, कदम भर है, संभावनाओं के द्वार जो हैं वह खुल रहे हैं, ठीक है। जो जवाहरलाल नेहरू जी हैं वो हमारे भविष्य को लेकर काफ़ी मतलब पॉजिटिव हैं, ठीक है। और यहाँ पर यदि मैं मोहनदास करमचंद गांधी जी की बात करूँ तो वो ये कह रहे हैं कि ये इतना जो हमारे हाथ में सत्ता आ गई है, यह आसन एक मतलब बुरी चीज़ है, ठीक है, और इसके प्रति हमें ज़्यादा सचेत रहना होगा और आपको ज़्यादा आपको और ज़्यादा विनम्र और धैर्यवान बनना होगा, ठीक है। मैं इसमें आपको बताया गया है कि आपको किस तरीके से रहना है और इनके स्टेटमेंट में हमें पॉजिटिविटी नज़र आ रही है, ठीक है। तो जिस स्टेटमेंट में हमें पॉजिटिविटी नज़र आ रही है वो स्टेटमेंट ज़्यादा सूटेबल है, वो मतलब भारत के राष्ट्र निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करेगी। तो देखिए हम अब क्वेश्चन आंसर देखते हैं आपको किस तरीके से लिखना है।
मोहनदास करमचंद गांधी एवं जवाहरलाल नेहरू दोनों के बयान राष्ट्र निर्माण से संबंधित थे, ठीक है, परंतु प्रकृति में दोनों ही सर्वथा भिन्न थे। जहां गांधी जी ने देश के नए शासकों से यह कहकर आगाह किया है कि भारत पर स्वयं शासन करना आसान नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि भारत में कई प्रकार की समस्याएं हैं जिन्हें हल करना होगा। वहीं पर पंडित नेहरू के बयान में भविष्य के राष्ट्र की कल्पना की गई है, ठीक है, क्योंकि उन्होंने कहा ना कि आगे के लिए आपके द्वार खुल जाएंगे, ठीक है। आज जो आप ये देख रहे हैं ये एक छोटा सा कदम है जो आज हम जश्न मना रहे हैं, लेकिन भविष्य के लिए द्वार खुल जाएंगे। तो उन्होंने एक राष्ट्र की कल्पना की गई है जिसमें उन्होंने वक्त ऐसे राष्ट्र की कल्पना की है जो आत्मनिर्भर एवं स्वाभिमानी स्वाभिमानी बनेगा। हम यहाँ पर पंडित नेहरू के बयान से अधिक तौर पर सहमत हैं क्योंकि उनके बयान में भविष्य में समृद्ध एवं शक्तिशाली राष्ट्र के दर्शन होते हैं। देखिए, स्टेटमेंट दोनों की ही ठीक थी क्योंकि गांधी जी और नेहरू जी दोनों के दोनों मतलब राष्ट्र निर्माण के प्रति उन्होंने अपना बयान दिया है। लेकिन यदि हम यहाँ बात करें तो जहाँ गांधी जी ने ये कहा है कि हमें ज़्यादा सचेत रहना पड़ेगा, विनम्र बनना पड़ेगा और धैर्यवान बनना पड़ेगा, ठीक है, वहीं पर यदि मैं नेहरू जी की बात करूँ तो उन्होंने एक नए राष्ट्र की कल्पना की है, ठीक है, जो हम मतलब आगे की तरफ हमारे जो आज हम जश्न मना रहे हैं, जो हमने आज़ादी का एक कदम आज बढ़ाया है, ठीक है, संभावनाएं हमारे भविष्य की और ज़्यादा जो हैं वो उज्जवल होंगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसलिए नेहरू के स्टेटमेंट से ज़्यादा सहमत हैं, ठीक है। फिर आप अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या कहता है ये, भारत को धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र बनाने के लिए नेहरू ने किन तर्कों का इस्तेमाल किया, ठीक है। भारत को धर्मनिरपेक्ष, धर्मनिरपेक्ष का मतलब ये है कि भारत का कोई धर्म नहीं है, धर्म नहीं है मतलब किसी भी धर्म को सर्वोपरि नहीं माना गया है या किसी एक अकेले धर्म का प्रचार प्रसार नहीं किया जाएगा। भारत एक सेकुलर कंट्री है, धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है और इस तर्क के लिए, इस बात के लिए नेहरू ने किन किन तर्कों का इस्तेमाल किया है कि क्या आपको लगता है ये केवल भावा भावनात्मक और नैतिक तर्क हैं अथवा इनमें कोई युक्तिपरक भी है, ठीक है। जो उसने अपने अपने जो थॉट थी, जो लॉजिकल थॉट थी, जो नेहरू जी ने रिप्रेजेंट की एक सेकुलर कंट्री के लिए, एक धर्म निरपेक्ष राष्ट्र के लिए, क्या ये सारी जो लॉजिकल थॉट थी, क्या ये सिर्फ भावनात्मक थी, नैतिक थी, या फिर इनमें ऐसा भी कुछ था कि ये जो तर्क हैं ये युक्तिपरक भी हैं, ठीक है। इनके बारे में देखिए, अब हम स्टार्ट करते हैं अपना आंसर। पंडित जवाहरलाल नेहरू जीवन की समस्याओं के प्रति सदैव धर्मनिरपेक्ष दृष्टिकोण रखते थे, ठीक है। जो उनका दृष्टिकोण था वो कैसा था, धर्मनिरपेक्ष था।
उनकी मानसिक प्रवृत्ति वैज्ञानिक थी, उन्होंने प्रथाओं तथा परंपराओं का विरोध किया था, ठीक है। वो जो ये कस्टम्स, जो जैसे सती प्रथा लाइक है, एज कुछ ऐसे बुरे कस्टम्स थे उस टाइम पे, तो वो उन चीज़ों के खिलाफ थे, उन प्रथाओं या परंपराओं को नहीं मानना चाहते थे। कहता है वह धर्म की राजनीति से दूर रहना, दूर रखना चाहते थे। वे प्रजातंत्र तब, एक प्रजातंत्र तभी सफल कहते हैं जब उसका आधार धर्म निरपेक्षता हो। उनकी थॉट क्या थी? एक प्रजातंत्र, जिसे आप लोकतंत्र कहते हैं, लोकतंत्र सिर्फ तभी सफल हो सकता है जब वह धर्मनिरपेक्षता का पालन करें। उन्हें रहस्यवाद में चिढ़ थी क्योंकि उसे उसे वह अस्पष्ट तथा परलौकिक समझते थे, ठीक है। उनका दृष्टिकोण वैज्ञानिक था अथवा यथार्थवादी था। उनकी धर्मनिरपेक्षता के प्रति इतनी गहन निष्ठा थी कि उनका विचार था कि राज्य का अपना कोई विशेष धर्म नहीं होना चाहिए, ना ही उसे किसी धर्म विशेष को प्रोत्साहित करना चाहिए और ना ही उसका विरोध करना चाहिए, ना ही किसी के प्रोत्साहित करे, ना ही किसी का फेवर ले, ना ही किसी धर्म के अगेंस्ट खड़ा हो। राज्य सभी धर्मों के साथ समान व्यवहार करना चाहिए, राज्य को सभी धर्मों के साथ बराबर का व्यवहार करना चाहिए, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं करना चाहिए। सभी धर्मों को उनके अक्षेत्र अक्षेत्र से पूर्ण स्वतंत्रता देनी चाहिए, मतलब सभी को पूर्ण अधिकार होना चाहिए कि वह अपने धर्म का प्रचार प्रसार कर सके। अपनी आत्मकथा में वे लिखते हैं, धर्म विशेषतः एक संगठित धर्म का जो रूप है मैं भारत में तथा अन्यत्र देखता हूँ तो वह मुझे भयभीत कर देता है। मैं प्राय उसकी निंदा करता हूँ और उसका उन्मूलन कर देना चाहता हूँ। ठीक है, ये उन्होंने अपनी स्टेटमेंट, अपनी जो उनकी बायोग्राफी थी उसमें उन्होंने ये लिखा था। कहता है आज़ादी के समय देश के पूर्व, अब देखिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, ये उन्होंने मतलब थॉट बताए हैं आपके सामने जो नेहरू जी के थे, उनके जो थॉट थे मतलब वो वैज्ञानिक थॉट थे, यथार्थवादी थॉट थे, ठीक है। वो परम जो परंपराएँ सदियों से चलती आ रही हैं, जो रूढ़िवादी सोच है, मतलब उन चीज़ों में बिलीव नहीं करते थे। उन्हें लगता था कि यदि एक लोकतंत्र राष्ट्र की स्थापना करनी है तो वहाँ पे धर्मनिरपेक्षता का पालन पालन करना चाहिए, किसी भी राज्य का कोई स्पेशल धर्म नहीं होना चाहिए, ठीक है। हर राज्य को मतलब सभी धर्मों का आदर करना चाहिए, सभी को प्रोत्साहित करने के लिए उनके क्षेत्र में स्वतंत्रता देनी चाहिए, ठीक है। ये उनकी थॉट थी। और अब देखिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन करने जा रहे हैं, सेवेंथ क्वेश्चन, आज़ादी के समय देश के पूर्वी और पश्चिमी इलाकों में राष्ट्र निर्माण की चुनौती के लिहाज से दो मुख्य अंतर क्या थे? देखिए जो पूर्वी है, पूर्वी एरिया जहाँ पूर्वी पाकिस्तान बना था जिसे आज बांग्लादेश के नाम से जाना जाता है, और यदि मैं पश्चिमी की बात करूँ तो आपको पता है जहाँ पश्चिमी पाकिस्तान था वो आज पाकिस्तान देश है। तो यहाँ पर बंटवारा हुआ था। तो ये कहता है कि उस टाइम पे राष्ट्र निर्माण की चुनौती के लिहाज से यहाँ की जो मतलब दो मुख्य अंतर थे दोनों ही इलाकों के अंदर, वो आपको बताने हैं, ठीक है।
तो आंसर स्टार्ट करते हैं भाई। आज़ादी के समय देश की पूर्ण, पूर्वी एंड पश्चिमी इलाकों में राष्ट्र निर्माण की चुनौती के लिहाज से दो मुख्य अंतर निम्नलिखित थे। पहला अंतर देखिए, पूर्वी क्षेत्र में सांस्कृतिक एवं आर्थिक संतुलन की समस्या थी, जबकि पश्चिमी क्षेत्र में विकास की चुनौती थी। यहाँ पर कौन सी समस्या थी भाई? सांस्कृतिक एवं आर्थिक संतुलन की, और पश्चिमी में क्या था? वहाँ पे विकास की चुनौती थी। फिर कहता है पूर्वी क्षेत्र में भाषाई समस्या अधिक थी, जबकि पश्चिमी क्षेत्र में धार्मिक एवं जातिवादी समस्याएँ अधिक थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एट्थ क्वेश्चन, राज्य पुनर्गठन आयोग का काम क्या था, इसकी प्रमुख सिफारिशें क्या थी? देखिए, जब हम 1947 में आज़ाद हो गए, ठीक है, तो उसके बाद हमारे पास सबसे बड़ी समस्याएँ जो चुनौती हमने फेस की थी वो यही थी कि राज्यों की अक्षेत्रीय सीमाएँ किस प्रकार से निर्धारित करें। ठीक है, स्टार्टिंग में क्या हुआ कि हमने भाषा के आधार पर हम गठन नहीं चाहते थे, क्योंकि हमारे नेताओं को इस बात का खतरा था कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि भारत की एकता को खतरा पड़ जाए। ठीक है, इसलिए वो भाषा के आधार पर राज्यों का गठन नहीं चाहते थे। लेकिन जब राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया, क्यों किया गया? क्यों 1952 में ऐसा हुआ था कि आंध्र प्रदेश जो एरिया तेलुगु भाषा से संबंधित के लिए अलग से बनाने की डिमांड की गई थी और उस टाइम पे एक जो प्रसिद्ध नेता थे कांग्रेस के, उनकी डेथ भी हो गई थी, ठीक है, भूख हड़ताल की वजह से, और इसलिए भाषा के आधार पर जो पहला राज्य बना था वो आंध्र प्रदेश ही बना था। तो पुनर्गठन, राज्यों पुनर्गठन आयोग का मतलब क्या है और इसकी पूर्व प्रमुख सिफारिश क्या थी, तो देखिए हम यहाँ से पढ़ते हैं। राज्य पुनर्आयोग पुनर्गठन आयोग की स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में की गई थी। मैंने आपको बताया उन्नीस सौ बावन में भाषा के आधार पर आंध्र प्रदेश राज्य बना था। तो इसी तरीके से दोबारा से पुनर्गठन करने के लिए, दोबारा से गठन करने के लिए उन्नीस सौ तिरपन में राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना की गई। इस आयोग का मुख्य कार्य राज्यों के सीमांकन के विषय पर गौर करना था। इस आयोग ने सिफारिश की कि राज्यों की सीमाओं का निर्धारण वहाँ बोली जाने वाली भाषा के आधार पर होना चाहिए। ठीक है, भाषा के आधार पर फिर राज्यों का गठन होने लग गया। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। कहा जाता है कि राष्ट्र एक व्यापक अर्थ में कल्पित समुदाय होता है। सर्वमान्य विश्वास, इतिहास, राजनीतिक आकांक्षा और कल्पनाओं से एक सूत्र में बंधा होता है। उन विशेषताओं की पहचान करें जिनके आधार पर भारत एक राष्ट्र है। ठीक है, मतलब एकता के सूत्र में बंधा हुआ है और उसके आधार पर भारत को एक राष्ट्र घोषित किया गया है। तो उन विशेषताओं की हमें यहाँ पर एक्सप्लेनेशन देनी है कि वो कौन-कौन सी विशेषताएँ हैं। तो कहते हैं भारत राष्ट्र की निम्नलिखित विशेषताएँ हैं। पहली बात करते हैं भौगोलिक एकता की।
जो क्षेत्र के आधार पर एकता है उसे भौगोलिक एकता कहा गया है। भौगोलिक एकता में राष्ट्रवाद का विकास होता है। जब मनुष्य कुछ समय के लिए एक निश्चित प्रदेश में रह जाता है तो उस प्रदेश से उसे प्रेम हो जाता है। यदि उसका जन्म भी उस प्रदेश में हुआ हो तो प्यार की भावना और भी तीव्र हो जाती है। ठीक है, जैसे कोई भी मतलब आदमी अपने बर्थ प्लेस को नहीं छोड़ना चाहता, उसे अपने जन्मभूमि से प्यार होता है। ठीक है, लेकिन यह बात खानाबदोश जो कबीले हैं उनमें राष्ट्रीय भावनाएँ उत्पन्न नहीं होती हैं। क्यों नहीं होती हैं? क्योंकि वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमते रहते हैं, उनकी कोई एक फिक्स जगह नहीं होती है, इसलिए ये भावना उनके अंदर उत्पन्न नहीं होती है। ठीक है, अब देखिए इसी का हम सेकंड पॉइंट देखते हैं। सेकंड पॉइंट है सामान्य हित। भारत राष्ट्र के लिए सामान्य हित महत्वपूर्ण तत्व है। यदि लोगों के सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक तथा धार्मिक हित समान हो तो उनमें एकता की उत्पत्ति होना स्वाभाविक है। ठीक है, अब सामान्य मातृभूमि, प्रत्येक मनुष्य को अपनी मातृभूमि, अपने जन्म स्थान से प्यार होना स्वाभाविक ही है। एक ही स्थान या प्रदेश पर जन्म लेने वाले व्यक्ति मातृभूमि से प्यार करते हैं और इस प्यार के कारण आपस में एक भावना के अंदर बन जाते हैं। अब सामान्य इतिहास, इसका फोर्थ पॉइंट फोर्थ पॉइंट देखते हैं। सामान्य इतिहास भी भारतीय राष्ट्र का महत्वपूर्ण तत्व है। जिन लोगों का सामान्य इतिहास होता है उनमें एकता की भावना का आना स्वाभाविक है। अब उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, सामान्य राजनैतिक जो आकांक्षाएँ हैं। भारतीय राष्ट्र में सामान्य राजनैतिक आकांक्षाएँ महत्वपूर्ण तत्व है। स्वतंत्रता की भावना तथा अपने संस्कार की भावना, अपनी सरकार की भावना प्रत्येक व्यक्ति में होती है। जब लोगों के समूह में विदेशी राज्य को समाप्त करने की भावना होती है तो राष्ट्रीयता की भावना उत्पन्न हो जाती है। जैसे भारत के लोगों में उन्होंने ब्रिटिश रूल की जो यहाँ पर था उसको ख़त्म करने की भावना उनके अंदर उत्पन्न हुई, तो इसका मतलब उनके अंदर राष्ट्रीयता की भावना उत्पन्न हो गई। भारत अंग्रेजों के अधीन था, परंतु स्वतंत्रता की इच्छा इतना बल पकड़ गई कि विभिन्न धर्मों और विभिन्न भाषाओं के लोग भी इकट्ठा हो गए और एक राष्ट्रीयता में बंध गए और इकट्ठे होकर स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ी। आज भी भारतीयों में राष्ट्रीयता की भावना का एक कारण राजनीतिक आकांक्षा ही है। ठीक है, आप देखिए टेंथ क्वेश्चन के बारे में हम देखते हैं। टेंथ क्वेश्चन में आपको तीन स्टेटमेंट दे रखी हैं, तीनों स्टेटमेंट के बारे में आपको लिखना है। कहता है यहाँ लेखक ने भारत और सोवियत संघ के बीच जिन समानताओं का उल्लेख किया है उनकी एक सूची आपको बनानी है। इनमें से प्रत्येक के लिए भारत से एक उदाहरण दीजिए। ठीक है, अब देखिए इन दोनों में मतलब क्या समानताएं हैं, एक यू आ, ये क्या नाम है सोवियत संघ और दूसरा भारत। ठीक है, तो ये कहता है सोवियत संघ की तरह भारत में भी जातीय समूह हैं, धर्म, भाषाएं, समुदाय, सामाजिक वर्गों में एकता का भाव पाया जाता है। ठीक है, अब नेक्स्ट पॉइंट आपका क्या कहता है ये, लेखक ने यहाँ भारत और सोवियत संघ में चली राष्ट्र निर्माण की प्रक्रियाओं के बीच की असमानता का उल्लेख नहीं किया है। क्या आप दो असमानताएं बता सकते हैं? दो असमानताएं आपको बतानी हैं जो भारत और सोवियत संघ में थी। सोवियत संघ में साम्यवादी आधार पर राष्ट्र का निर्माण हुआ था, जबकि भारत में क्या है, लोकतांत्रिक समाजवादी आधार पर राष्ट्र का निर्माण हुआ था। सेकंड पॉइंट देखिए, सोवियत संघ में राष्ट्र निर्माण के लिए आत्मनिर्भरता का सहारा लिया था और भारत ने बाहरी मदद ली थी। ठीक है, अब ये दो डिफरेंसेस आ गए। थर्ड पॉइंट आपका टेंथ क्वेश्चन क्या क्या है, अगर पीछे मुड़कर देखें तो आप क्या पाते हैं, राष्ट्र निर्माण के इन दो प्रयोगों में किसने बेहतर काम किया। देखिए, एक बार राष्ट्र निर्माण के लिए प्रयोग किया गया भारत में और एक सोवियत संघ में, तो इन दोनों में से बेटर कौन सा रहा, जिन्होंने जो भी इन्होंने तरीका अपनाया तो इन दोनों में से बेटर कौन सा था। ठीक है, तो ये कहता है अगर हम पीछे मुड़कर देखें तो पाएंगे कि भारत में किए गए राष्ट्र निर्माण के प्रयोग बेहतर रहे हैं, परंतु उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ के विघटन ने उसकी राष्ट्र निर्माण के प्रयोगों पर प्रश्न चिन्ह लगा दिया है। ठीक है, भारत को बेटर क्यों कहा गया है, क्योंकि अब भी यहाँ एकता में अखंडता है, और यदि मैं सोवियत संघ की बात करूँ तो वो तो उन्नीस सौ इक्यानवे में उसका विघटन हो गया, इसलिए जो भारत है, भारत की राष्ट्र निर्माण जो नीति बनाई गई थी उसे बेहतर प्रयोग माना गया है। ठीक है, आपके इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर हो गए हैं, जितने भी थे मैंने सभी क्वेश्चंस करा दिए हैं, और अब इसके बाद आपको ये राइट डाउन करने हैं, then after आपको ये क्वेश्चंस लर्न करने हैं।